नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में 2016 से पूर्ण शराबबंदी है, यानी कि शराब का सेवन करना, खरीद बिक्री करना, तस्करी करना एक बहुत ही बड़ा संगीन अपराध माना जाता है। लेकिन बिहार में चोरी चुपके शराब की खरीद बिक्री चलती है और एक नया शब्द आया इस दौरान बिहार में, होम डिलीवरी, यानी कि शराब की होम डिलीवरी होती है। आप मैसेज करें और आपके घर पे शराब चलाता है, लेकिन ये गैर कानूनी है। लेकिन आपको बताएं कि बिहार में जहां शराब पीना और होम डिलीवरी करना एक बहुत ही बड़ा अपराध है, तो वही देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में सरकार ने शराब को होम डिलीवरी देने का फैसला किया है। आपको बता दें कि लॉकडाउन लगा हुआ है दिल्ली में और जैसे ही लॉकडाउन की घोषणा पिछले महीने की गई थी, शराबों की दुकानों पर काफ़ी भीड़ लग गई थी और सरकार ने शराब का सेवन करने वाले लोगों का ध्यान रखते हुए उन्हें होम डिलीवरी की सुविधा दी है। इन्हीं सबको लेकर जदयू के जो पूर्व प्रवक्ता हैं और नेता हैं अजय आलोक, उन्होंने ट्वीट किया है और ये ट्वीट जो है ये काफ़ी कन्फ्यूजन वाला है कि आखिर ये अपनी सरकार, नीतीश सरकार की वाहवाही कर रहे हैं या फिर गाली दे रहे हैं होम डिलीवरी को लेकर और शराबबंदी को लेकर। चलिए आपको हम ट्वीट बताते हैं क्या लिखा हुआ है। अजय आलोक ने लिखा है कि बिहार में शराब पे कटाक्ष करते थे, शराब की होम डिलीवरी, दिल्ली अब दिल्ली सरकार ने होम डिलीवरी को आधिकारिक बना दिया। कौन सही कौन गलत ये बात की बात है, लेकिन एक देश में दो कानून, जिसके लिए गाली भी और वाहवाही भी। और इन्होंने टैग किया है अरविंद केजरीवाल और नीतीश कुमार को। आपको बताएं कि जहां बिहार में पूर्ण शराबबंदी है और आप पर बहुत बड़े बड़े जो हैं वो दफ़ा लगाए जाते हैं कानून के, अगर आप शराब का सेवन करते हैं या फिर तस्करी करते हैं या फिर होम डिलीवरी करते हैं, और दिल्ली में होम डिलीवरी सरकार ही करवा रही है। तो अजय आलोक का कहना है कि एक देश में दो कानून, एक जगह वाहवाही और दूसरे जगह गाली। आखिर ये प्रश्न जो है उन्होंने अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि नीतीश कुमार से पूछा है या फिर अरविंद केजरीवाल से पूछा है या फिर आ, एक बीच का रास्ता, एक तर्क वाला बात कहा है इन्होंने। क्योंकि अगर हम बात करें तो देश में हमेशा यूनिफॉर्म सिविल कोड की मांग होती है और हमारे संविधान के नीति निर्देशक तत्व के आर्टिकल 44 में भी एक समान संहिता का वर्णन किया गया है, यानी कि पूरे देश के लिए एक कानून हो। लेकिन अगर हम शराबबंदी की बात करें तो बिहार में शराब का तस्करी और सेवन करने पे है कि आपकी संपत्ति जब्त की जाती है, 10 साल का सज़ा होता है और बहुत ही कड़ा कानून है। बिहार को ड्राई स्टेट कहते हैं नीतीश कुमार। वही अगर हम बिहार के बगल में बात करें उत्तर प्रदेश, झारखंड, बंगाल और दूसरे देश की बात करें नेपाल, तो वहाँ पर शराब जो है खुलेआम है, वहाँ पर शराब आप लेकर पी सकते हैं। कुछ नॉर्मल कानून है, जैसे कि आप सार्वजनिक जगहों पर नहीं पी सकते हैं या पी के गाड़ी नहीं चला सकते हैं, ये सब नियम है। तो वही आप समझिए, दिल्ली में सरकार होम डिलीवरी कर रही है, लेकिन इसके लिए कुछ नियम भी बनाया गया है कि ये होम डिलीवरी जो है वो केवल घर पे ही होगी, ऑफिस में नहीं होगा। और एल थर्टीन जिसके पास लाइसेंस होंगे, जिन शराब विक्रेताओं के पास, वही होम डिलीवरी कर सकते हैं। और इसके लिए मोबाइल ऐप और वेबसाइट पोर्टल पर आप ऑर्डर कर सकते हैं होम डिलीवरी के शराब के लिए। तो अजय आलोक का आपको बताएं कि इन्होंने ट्वीट किया है। अब इनका ट्वीट जो है काफ़ी असमंजस वाला है कि इस ट्वीट के माध्यम से इन्होंने नीतीश कुमार पर वार किया है या फिर केजरीवाल पर वार किया है। आपको हम बताएं केजरीवाल के बारे में, केजरीवाल ने कुछ ही दिन पहले शराब पीने का जो न्यूनतम उम्र है उसे घटाकर 18 साल कर दिया। तो देश की राजधानी है दिल्ली और वहाँ पर सरकारें जो हैं शराब पीने का उम्र घटा रही है, लॉकडाउन लगा हुआ है तो होम डिलीवरी करवा रही है। तो ही बिहार में शराब एक आ, अस्त्र रखने से, अस्त्र शस्त्र रखने से भी ज़्यादा खतरनाक जो है वस्तु है। अगर आपके घर में शराब पकड़ा जाता है तो आपके परिसर को भी सील करने का, उसको नीलाम करने का सरकार का ये कानून है। तो ये सच में अजय आलोक का ये जो टिप्पणी है, ये विचार करने वाला बात है कि कैसे एक मादक द्रव्य जो है वो एक राज्य में बहुत ही उसके लिए कड़ा कानून है और दूसरे राज्य में सरकार ही घर घर पहुंचवा रही है। हालांकि अलग बात है कि बिहार में अभी भी सरकार शराब जो है वो घर घर पहुंचती है और होम डिलीवरी और डिलीवरी बॉय, ये दो ऐसे संकल्पना बिहार में आई है। अगर आप होम डिलीवरी की बात करेंगे तो सीधे सबके मन में आता है शराब की ही बात आती है, और डिलीवरी बॉय का बात मीन्स शराब को गैरकानूनी तरीके से बेचने वाला वो ट्रैफिकर मीन्स जो व्यक्ति जो आपके घर पर पहुंचाता है उसे डिलीवरी बॉय कहा जाता है बिहार में। अलग बात है कि अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो उसके लिए भी डिलीवरी बॉय होते हैं जो आपके उत्पादों को घर पर पहुंचाते हैं। लेकिन बिहार में डिलीवरी बॉय का मतलब सबसे पहले सख्त शराब को ही लेकर होता है। तो अपने आप में काफ़ी ये आश्चर्य वाली बात है। और एक जगह वाहवाही और दूसरी जगह गाली, अजय आलोक का कमेंट है ये। अब ये अजय आलोक पर ये प्रेशर बन सकता है या उनसे पूछा जा सकता है कि उन्होंने किसको गाली दिया इसके माध्यम से और किसकी वाहवाही की। हालांकि इन्होंने टैग दोनों को किया है, नीतीश कुमार और केजरीवाल दोनों को। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।